प्यारे बच्चुन मुश्टा आज प्लास 12 फिजिक्स का पहरा चिप्टर पहरी यूनिट के यह पहरा चिप्टर लिए तुम शुरू करने जा रहा है यह विशिकलिए हमने हिंदी वीडियो बच्चों के लिए वीडियो बना नहीं क्या सुछाए यह त्षितिंगार पड़ है समाली जेला स्थिर वैदुतिकि नाम से लग रहा आपना एक छेत्र बनाएगा अपना जोगी प्रभाव हो और छोड़ेगा इसके बाद ही जब चलना शुरू करेगा किसी तार के माध्यम से तो धारा बेएगे एक नियत रेक से चलेगा और जब उसी तार में चलेगा एक्सिलरेट करेगा तुरित होगा तो कुछ और एफेट करेगा इसके वारे बाद बाद करेंगे इसका पहला लेसन है यह वैदुत आवेश है वैदुत आवेश लेकि जब कोई डेफिनिशन बताएंगे आपको तो आप चाहें तो कापी आपी लिख लीजिएगा नोट कर लीजिए उसमें इस्तिर वैदुत विज्ञान इसकी क्या होगी हम कह सकते हैं कि भौतिक विज्ञा कि वह साखा जिसमें ऐसे आवेश या उसके गुण धर्मों के बारे में अध्यन करते हैं जो इस्तिर रहता है जिसमें हम इस्तिर आवेश और उसका गुण धर्म आवेश तो इस्तिर रहेगा लेकिन वह चालों तरह अपना एक फील्ड क्रेट करेगा अपना छेत्र क्रेट बात में अध्यन करेंगे तो इस्थिर ऐसा आवेस जो इस्थिर रहे और उसका जो गुर्धर्म होगा उसके बारे में जो अध्यन करें वो विज्ञान की जो साखा होती है वो इस्थिर वैद्द विज्ञान के लाती है अब ये कहां से इसका development हुआ कहां से की की खोज भी इसके बारे में देखिया जाद से सबसे पहले तक्रीबन आज से 26 साल पहले थेल साहब एक दार्सनिक होते थे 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 उन्होंने क्या किया कि अंबर और उन इंबर इसको एंबर कहते हैं अंबर को ऊन में रगड़ा आपस में रगड़ा तो देखा अंबर में अंबर में कुछ प्रपर्टी आगई जो कुछ चुछ चुछ पार्टिल्स को अपनी खींच रहा था जैसे आप पैन ले लीजिए और जिसके सर्बें बाल हो तो उस पैन में चुछ पेपर्स को उठा लेता है तो उन्होंने का यहां कुछ तो है कोई ऐसी प्रपर्टी में जा गई है कोई गुण आ गया है जिसकी वज़ेसे हो रहा है लेकिन आप चुको उस समय किसी ने इस पर ध्याने दिया और आज बीज बात गई कि तक्रीबन 2000 साल तक कोई कुस्में कुछ बोला नहीं कि इसके बाद सब्सोला सो में सब्सोला सो में यह तक्रीबन 600 बीसी उन्होंने कार्च को रेशम में रिला तो देखा इसमें कुछ प्रवर्टी वैसी आदें विल्यम बिलपर साब में बारे में बता दें कि कुई एलजाबित फर्स्ट के परसनल डाक्टर भी हुआ करते थे तो उन्होंने देखा कार्च पी पॉजडिव चार्ज हो गया और पर निगेटिव होगा यहां बता रहा है उन्होंने बताया अभी उन्होंने कुछ नहीं बताया अभी उन्हों देखा ऐसा होता है इसे प्रकार से आपनूस को जब बिल्ली की खाल में लगणा गया तो ऐसे कुछ उसमें भी प्रवर्टी आई तो मैंना इसका मतलब ही होता है इसके रडड़ने से कुछ हो रहा है क्या हो रहा पता नहीं क्या हो रहा है अब इसके बाद क्या किया गया अब इसका नाम कैसे दिया जाए यह क्या चीज है इस बना का नाम है अमबर को एक्ट्वली में ग्रीक भास्वा में इलेक्ट्रान कैसे है इलेक्ट्रान की खोज और दूसरी काच की चर एक पास लाएगी तो जैसे काच और काच की चर पास लाएगी है दूर होई इसको बद आगनूस और आगनूस की चर लाएगी आगनूस और आगनूस की लाएगी तो अच्छा एक चीज और बहुता लिगा आगमूस को जब बिल्ली की खाल में लगरते हैं तो आगमूस नेगेटिव हो जाता है आगमूस और आगमूस की छड़ लाएगे वो भी दूर होगी आगमूस और काँच की लाएगे तो अटेट कर रही थी तो यह तो बड़ा अजीब बात है क्या हो रहा है और जब आगमूस और काँच को ऐसे मिला दिया गया तो देखा गया कि दोनों में कोई आविस नहीं था बराबर हो गया यानि किसी ने किसी चीज़ को कैंसल कर दिया अब कैंसल क्या करता है पॉजिटिव चीज जो होती है वो निगेटिव चीज को कैंसिल कर देती है तो उन्हें का इसका मतलब है यह नाम रखा जाए कि एक पॉजिटिव चार्ज होता है एक निगेटिव चार्ज होता है में उसकी सेयस्तित है एक पफर है फर जाूख के जो गशेस होते ही एक फर करते हैं एक ग्लास है इसको इंग्यस में ह Portuguese एक सि सिल्क है एक एक एमबर है एक एक टाइप कह्ता है ताइवान में पेड़ों में पाए जाता है जाता है और ये गटा है पर्चा एक फ्लैनल है, एक फ्लैनल है, कॉटन है, एक ह्यूमन बॉडी है, आप जानते हैं आदमी का सरील भी, आविसित होता है, एक सलफर है, एक सीलिंग वैक है, इसको चपड़ा कहते हैं, दिखा होगा, लालाल होता है, उसको जब कुछीच सील की जाती है, तो उसमें लगाए जाता है, एक फ्लेपर है, कालच, इसको कहते हैं, वुड़ है, लकड़ी, पाइयम चड़ता है तो पत्टा एक पईयम चड़ता है तो वो ऊतर न जाए इसलिक उसमें चपचिपा पडार्थ लगाया जाता है और एक इवो नाइट है सब sixingen ऐसे आपने गलास को सिल्क में ड्रग ना तो ग्लास को आमर को तो एंवर पर्जी ख़िए हूं को सब्सक्राइब अपछक्रेट आ श्क्राइब कि कि यह नोट अब देखिए ACT कि के आप छप्रतु कने निण झ्योंनों कि यह दो चोद्वाख हैं जिसे करण सो कज के पास लेकर के आएं सिसर्अ देखा काज विन गाविसई हैं एक तरीका की पर它 इना पर किसे रहा देश यह संच पराएं सो विद्सने को प्रतकर्शित हैं यह साँ TN R विजाती आवेश जो हैं वो प्रतकर्शित करते हैं और विजाती आवेश जो हैं वो एक दुस्रे को आकर्शित करते हैं ठीक है देखिए आवेशन की विधियां क्या है कैसे किसी बोड़ी को आवेशन की विधियां देखिए आप जानते हैं आवेश इलेक्रान टोटा और जाहिए तो आप जानते हैं कि एक न्यूक्लियस होता है ठीक है उसके चार और इलेक्ट्राण चका लगाया करते हैं तो सिंपल से बात है अगर दो वोड़ी को तो क्या होगा में तो एक से डीक्ट्राण झालेंगे तो एक से तूटके दूसरे में जाएंगे या दूसरे स विद्धी द्वरा किसी बोडी को आवस्थित कर सकते हैं…. दो अगर चालक है और उनको आपस में संपर्ग करा दिया जाए तो इलेक्टरान एक बॉड़ी से दूसरी बॉड़ी में जम कर जाएंगे चले जाएंगे तो यह चालन जिससे हम आविश्द कर सकते हैं दूसरा होता है प्रेरण विद्वार अगर माने कोई आविश्द बाड सब्सक्राइब होता है इसके इधर निगेटिव हो जाते हैं इसको छुआ नहीं लेकिन ये निगेटिव हो इसको हम प्रेरण की वावना हमनों के अंदर बहुत हैं आपने देखा होगा कहीं पर भी आप क्लास में पढ़ रहे होंगे और या नहीं पढ़ रहे होंगे दूसरा किताब निकालेगा और हुआ करते हैं ये आउनलएं फ्रेरण हमेंसा अप्रण काज़येगा और और रहे होगा होने हैं से इसके में आप इसके बार lotta नहीं करेंगे बहुत चोड़ि शूटी सी बात है उस बाते समझ लिजेगा positive और negative आवेस होता है electron एक body से transfer हो के दूसरी में जाते हैं electron पे रिरात्मक आवेस होता है आप जामते हैं electron पे जो आवेस होता है उसको आपने पड़ा है 1.6 into 10 power minus 19 गुलाम electron पे आवेस होता है minus का 1.6 into 10 power minus 19 गुलाम का होता है proton पे जो आवेस होता है वो इतना ही plus में होता है 10 power minus 19 कुलाम ठीक है अगर किसी से electron कुट के दोसरे में जाते हैं तो अगर n electron गये तो total charge q बरावर plus minus n होता है इससे number of electron निकाल देंगे अगली बात हमने कहा quantization होता है electron पूरी की पूरी मात्रा में जाएगा 1 जाएगा 22 जाएगा आधा नहींजयगा कि आधा बाहर किया समय तो आधा जाएगी आधा नहींजयगा अंगर नहींसले जोए नहींदर राव ठीक है तो यह कुछ भाते हैं तो basic concept यशना ज्यादा पस हल्की सी वैलू याद रखिएगा अब हम बात करते हैं कुलाम के नियम की यहीं से आपका स्लेवर से स्टार्ट हुआ है ठीक है हम जब बोलेंगे कोई चीज तो वह डेफिनिशन होगी ठीक है उसको आप चाहें तो देर देरे वीडियो को पॉस्ट करके थोड़ा लिखते ग्रेविटेशन था आपने पढ़ा होगा गुरुती शेत्र हम जानते हैं कोई बोड़ी गिरती है तो नीचे आती है देखती है आपको हम जानते हैं प्रत्यास्ता होती है बोड़ी प्रत्यास होती है की चोगी तो दिखेगी आपको हम जानते हैं पानी बहता है हम सब बात यह है कि यहां का जो इलेक्टरान निकलेगा वो पूरी किताब में चलेगा कभी रुखा रहेगा जलता रहेगा तबी बैद उच्छेत उत्पन करेगा कभी प्रगास उत्पन कर देगा तो बड़ी थोड़ी टेक्निकल चीज है और सवधान से पढ़िएगा सवधानी से अगर आपने साइंसाइड लिया है तो वो सवधानी से पढ़िएगा इसको तेकि कुलाम साब ने क्या कहा उन्हों ने कहा कि अगर दो इस्थर बिंदु आवेस चरा बड़ सोगिएगा तो बिंदु आवेस होने चाहिए बिंदु आवेस का मतलब आवेस एक जगए स्थिर होना चाहिए एक जगए होना चाहिए जैसे एक राड है इस पर आवेस है ऐसा नहीं चलेगा इस सभी इलेक्टरान को बना कि गोला एक जिया रख दीजे तो उन्हों ने जागर दो इस्थिर बिंदु आवेस क्यूवन और क्यूटू अगर उस दूरी पर रखे जाए तो व को स्टूरें इस को मतलब होता है अगर ये बढ़ेगा तो ये बढ़ेगत ठीक है और इनके बीच की दूरी र utilizz दूरी ये वर्गन नहीं होना चाहिए और बिंद बन आवेस होने चाहिए क्या कुछ दूरी पर रख दिए जाएं तो इनके बीच जो बन होता है वह बल आकर्षण का होत करेंगे दोलों का निचर गर यह जासा है अगर दोनों धनात्मक है ततव रनात्मक है तो प्रजचित करेंगे एक जिए फटा गर अजिया कैक। और इसकी वैलू जो होती है वो 9 इंटू 10 टू पावर 9 अब जाय यूनित समझेगा के निकाल ले हो इसको इधर ट्रांफर पर के लाओ तो F के साथ R स्क्वाइर गुणे में आ जाएगा तो Newton मीटर स्क्वाइर अपान कूलाम स्क्वाइर जिसका मात्रक होता है तो K की वैलू क्या होगी 9 इंटू 10 पावर 9 Newton मीटर स्क्वाइर पर कूलाम स्क्वाइर ठीक है ये नोट करते लिएगा इसके बाद K का मान क्या होता है कि देखिए K को बाद में लिखा गया K is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 जरा इस वर्ड को पकड़िएगा अभी हम बात करते हैं इसकी वैलू कितनी होने होता है 9 इंटू 10 पावर 9 Newton मीटर स्क्वाइर पर कूलाम स्क्वाइर इसे हिंदी में हम बता रहे हैं देखिए ये epsilon 0 क्या होती है epsilon 0 जो होता है वो होती निर्वाद की वैदुस शीलता निर्वाद की वैदुस शीलता मतलब जो निर्वाद है यूँ कहिए air है वो कितनी वैदुस शील है इसका मतलब समझने की कोशिश करिएगा इसकी वेलो मताले इसका अमान होता है 8.85 इंटू 10 पॉर माइनस 12 अब दरा इसकी यूनित समझिएगा इसकी यूनित होती है स्क्यूल्टी कूलाम स्क्वार पर न्यूटन मीटर स्क्वार इसकी साहता से आप विमा निकाल सकते हैं तो विमी विसलेशन आपको 11 पर पढ़ाए लिए ठीक है ते की यह फर्मिटी इसको पर मिटी इंगलीशन ने कहते हैं है पर मिटी विटी नाम से लगाहाण पर मिट कि जानते हैं कि वाडी में आवेस होता है और एक विजली का कोई तार है उसमें भी आवेस तरह नहीं ऑलकी बात है आवेस है उस आवेस नहीं चंग अन्सक्स हत्ध leaning दू के उए यानि कि हमारी वाडी उस वैत्रशित द्वरा एक बल कारे करेगा लेकिन माध्यम क्या करेगा उस बल हो कंदा कर देगा ठीक है तो जितनाव कम कर देता है जितनाव हो कम कर देता समझेगा वो हम्तलब मालिया कि वहां से 10 लाइंस हमको अटेट कर रही है और यह हम पे बल लगा रही है और दीन चार लाइन ऐसी है जिनको माध्यम सोक लेता है कम कर देता है इसका मतलब यह हुआ कि उसकी जो पर्मिटिविटी है जो कम कर दिया वो उसकी वैदुशीलता है मतब माल लिया हम एक लकड़ी ले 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 और एक स्विच है हमने उसके लड़े में स्विच में डाल दिया और पकड़े खड़े लकड़ी ने क्या किया उस लाइन को पार नहीं होने दिया तो वो उसकी पर्मिटिविटी थी लाइन को रोक देना और जो हमने लोहे का तार निगा है लोहे का तार वहां से करेंट को आरे दे रहा है यानि माले सो लाइन सो वहां से आ रही है माले सो गुना वहां से आ रहा है लोहे के तार ने तीस गुना सोक लिया तो उसकी permittivity 30 होगी इसको हम निवात की वैद्शिर्दा कहते हैं अब माल लेते हैं यदि इन आवेसों के बीच कोई माध्यम रख भी आ जाए यदि आवेसों के बीच कोई माध्यम रखा जाए कैसे ये Q1 आवेस था ये Q2 आवेस था हमने बीच में माल लेते हैं पाई रख दिया बीच में कांस रख दिया बीच में माईगा रख दिया तो जब माध्यम रख देंगे तब F बराबर होगा 1 अपान 4 पाई एपसाइलन अब 0 नहीं लगाते हैं ध्यार रखेगा इन्टो Q1 Q2 अपान R2 जो एपसाइलन है इसको कहते हैं माध्यम की वैद्ध शीलता ये निर्वात की थी अब कल्पना करिए अगर निर्वात वैद्ध शीलता ना होती तो बहुत हाई टेंशन लाइन फासन निकलती- 3,000- ये माध्यम की वैद्ध शीलता है Ó अब्युत है और एफ्साइलन और अनौट का अनौबस होता है उसको हम के से रिप्रिन करते हैं, ये के से करते हैं, ये माध्यम का परावैदोतांक है, अब इसकी कुछ वैल्यू होती होगी, यहां से एपसलर निकालेंगे, तो क्या हैगा, के एपसलर निकालेंगे, तो यहां रख देंगे, तो अता है, F is equal to क्या होगा, वन अपान, फोर पाई, एपसलर नोट के, क्यूवन, क्यूटू अपान, आज स्कुरर, तो जब कोई निकाल लगाएंगे, आगे जो प्रूफ करेंगे, उसमें हम आवेश रखेंगे, एक माध्यम मानेंगे, माध्यम का परावतां के मानेंगे, इस प्रकार से, और ये प्रू आपान, पुर। अपान, शॉवन से उपान, और मुवन वातसे लिए्टर, ओ। लगएगेब के क mão से जएगे जएपरेंगे, तो stabdit बाएगे, निक मुवन म्ふक्याएंगे, जिक वांपषेंगे, तो बाहाएंगे, देटर निएकोंगे, बष realmente जएगे हम जएगे, आईर